आज का लेक्शर जो है वो भी electronic configuration के ओपर है और electronic configuration के इस lecture में हम previous lecture से related बातें आपको बताएंगे और कुछ नहीं बातें आपको बताएंगे तो आप सब लोग पच्छों बोट के ओपर आ जाएगे तो हम लोग स्टार्ट करतें अपने कि रास तो बच्छों बोट पर देखिए का electronic configuration का लेक्चर है तो बच्छों एक बहुत इंपोर्टेंट सवार electronic configuration पर आता है वो मैं आपको यहांबर बताता हूंगे question याएगे which rule and principle which rule or principle is violated in following electronic configuration स्टेट दरूल एंड री राइट करेक्ट एलेक्ट्रोनिक कॉन्फिगरेशन देखें मेटर मीटिंग आपकी रुक रुक कर आ रही है सिद्रा तो और किसी की मीटिंग रुक कर आ रही है वीटा वीडियो सबकर सही आ रहा है और वाइस सही आ रही है ओके सिद्रा आपके केनेक्शन में प्रॉब्लम है देखें आप विसाल के तौर पर बजो यह एलेक्ट्रोनिक कन्फिगरेशन आपको दीए यह 1 is 2 2 is 3 तो बच्चु जी मेटा अलेश्पा बाकी सबकी वीडियो ठीक आ रही है मेरे पास भी ठीक आ रही है वीडियो पेटा आप देखें अपने करेक्शन में आपका मसला होगा वेज़ुए मैं आपको अपने मुबाइल में देखके बता रहा हूं अब आप मुझे बताए कि क्या यह एलेक्ट्रोनिक कन्फिगेशन ठीक है क्या यह एलेक्ट्रोनिक कन्फिगेशन ठीक है नहीं कौन सा रूल डूट रहा है तो अब हम इसका आंसर लिखेंगे क्या रूल डूट रहा है बहुत अच्छे था हाँ कौन सा रूल डूट रहा है बेटा बेटा और लोग भी किलास में मौजूद है वो भी जवाब दें कौन सा रूल डूट रहा है इस पे 1 is 2, 2 is 3 बदाए पाली टूट रहा है तो अब बच्छों हम सब से पहले लिखेंगे यहाँ पर वाइलेटे रूल वाइलेटे रूल कौन सा है जी पॉलीज एक्स्कुलूशन प्रिंसिपल और जनाब उसके बाद स्टेटमेंट ओफ रूल वह यहाँ पर लिखेंगे और पालीज एक्स्कुलूशन प्रिंसिपल के स्टेटमेंट क्या है यहाँ पनाब लिएक्सionarब लिएक्स्काओ क्याँ लगांगेंगे रूलाइ और orbital can have can have same set of four quantum numbers. यह statement आपने लिख दिया हम और अब इसके बाद हम लिखेंगे correct tc और correct tc क्या होगी देखें बजो 1s2, 2s2 आपको पता है एक orbital में दोसे ज़्यादा अलेक्डॉन नहीं आते हैं तो अब हमें एक अलेक्डॉन जो है वो डालना है तो वो हम 2px में डालेंगे यह हो गई correct tc बच्चों यह पूरा लिखने के आपको मिलेंगे तू मार्क्स और ऐसा प्यारे बच्चों तीन इसी दिम्तहान में आती हैं तो यह को भी करें बच्चों और मुझे बताईए आपको समझ में आया यह सवाल किस तरीके से करना है और हम तो और यह सवाल आपको पता है कर चुके हैं पिश्री किलासे में लेकिन इस दब हमें आपको पूरा यह question अलग से तहाजावेद मेंशन कर सकते मेंटा मेंशन नहीं भी कर सकते दोनों ठीक हैं और अब मैं आपको बजो दूसरी रॉंग इसी लिखके दिखाऊंगा और आपने उसको करेक्ट करना होगा अब आपको सामने इसी में लिख रहा हूँ नमबर तू रॉंग इसी वन इस तू तूस्टू तूस्टू तूब शिक्स 3 एस तू 3 पी 2 3 पी डो या 3 पी एकस तू तो बचों बताईए क्या यह EC right है या wrong है कौन सा rule इसमें टूट रहा है तो जनाब यह electronic application wrong है क्योंकि हमने 3PX2 में pairing करिए तो हूंस रूट रहा है हूंस रूट रहा है अब हम हूंस रूट का statement लिखेंगे हूंस रूल का statement याद है नहीं तो बच्चों statement आपको याद होना चाहिए तो statement क्या है सुनिए in degenerate orbitals electrons tend to tend to remain tend to remain unpeered tend to remain unpeered if they have choice to do so if they have choice to do so peering only occurs when all degenerate orbitals are half filled this is the statement of und's rule 3p x2 3p x2 possible peering इसमें तो degenerate orbitals में pairing नहीं होती जब तक के तमाम orbitals आप fill नहीं होगो अब हम इसकी correct dc लिखेंगे 1s2 2s2 2p6 3s2 अब 3P X को ब्रेक करेंगे, P को ब्रेक करेंगे तमाम और्बिटल्स में, 3P X, 3P Y, दो एलेक्टॉन हमने P में डाल लें, तो वो हम एक एक करके डालेंगे, आप चाहें तो 3P Z भी बना लीजिए, लेकिन 3P Z में एलेक्टॉन नहीं है, तो देखा आपने बचो ये था, दूसरी रॉंग अलेक्टॉनिक कन्फिकेशन, उसी तरह समझ में आई बात बिड़ा, अलेक्टॉनिक कन्फिकेशन को गोर से देखेंगे और देखेंगे कि कहां पर रूल तूट रहा है, रूल हमेशा आखिर में ही तूट रहा होता है, यानि जहां एलेक्टॉनिक कन्फिकेशन एंड हो रही होती है, तो वहां पर आप देखेंगे 3P X2 जैसे लिखा हुआ है, तो 3P X2 का मत्तब है हुन्सरूल टूट रहा है, क्योंकि 3P X में पेरिंग नहीं हो सकती, जब तक कि 3P के तमाम डीजनरेट आपिडल्स में एक एक एलेक्टॉन ना आ जाए, और आप बच्छों आखरी एलेक्टॉनिक कर्टिफिकेशन आपको लिखके रिखाता हूँ, रॉंग वन, और देखतें कि इसमें कौन सा रूल टूटेगा, विसाल के तौर पर बच्छों आप तीसरी एलेक्टॉनिक कर्टिफिकेशन देखिए, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 3p3, यह एलेक्टॉनिक कर्टिफिकेशन अब बच्छों यह एलेक्टॉनिक कर्टिफिकेशन गलत है या ठीक है? निक, क्यों गलत है? क्यों गलत है? सिद्रा बताईए, क्यों गलत है यह एजी? शिल्पा धीक है में आपका जवाब तो कौन सा रूल डूट रहे सिद्रा? सिद्रा हुन्स रूल कैसे टूट रहे है वेटा? सिद्रा हुन्स रूल दोड़ी टूट रहे है वेटा? जी एमन सही आपका जवाब जनाब यहाँ बर जो रूल डूट रहे है 3P3, 2P के बाद 3S फिल होता है तो कौन सा रूल डूट रहे? ऑफ़ाव रूल डूट रहे ऑफ़ाव रूल डूट रहे या पर जब ऑफ़ाव रूल डूट रहे? उसी वक्त N फिलस L भी तूटता है तो दोनों में से कोई एक आप लिख सकते हैं फिर आप इनका स्टेक्मेंट लिखेंगे अबाव रूल का क्या कहना है अबाव रूल का स्टेक्मेंट क्या है इन एन एडम और विडल्स of low energy orbitals of low energy orbital of low energy is filled period 2 that of period 2 that of high energy energy of 3s is lower than 3p 3s पहले फिलोगा बन इस बर 3p के तो बच्चों करेक्ट इसी फिर हम लिख के दिखाएंगे 1s2 2s2 2p6 3s2 एक एलेक्टर बज गिया वो 3px में चला जाएगा 3 electron हमने डाल ले थे 3p में 3 electron दे तो वो हमने 2s में डाल दिये और 1p में डाल दिये तो इस तरह ये करेक्ट इसी बन गई जनाब ये बच्चों 6 नंबर का या 4 नंबर का सवाल एक्सपेक्ट इड हर साल एक्जाम में आता है अब देखें के इस साल आता है या नहीं आता ये आपकी किसमत जनाब आप में इसको बिढा रहा हूं और आपको पढ़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेशन पिरियोडिक टेबल के हवाले से करा रहा हो बच्चों पिरियोडिक टेबल में हम एलिमेंट्स को एक्टामिक नंबर की इंकरीजिंग वैल्यू के लिहाज से प्लेस करते हैं बच्चो periodic table horizontal rows और vertical columns पर मुश्तमिल होता है यह देखे मैं आपके लिए vertical columns बना रहा हूँ बच्चो जब vertical columns बनते हैं तो automatically horizontal rows जो हैं वो बन जाती है बच्चो टोटल अठारा vertical columns है एक दो तीन चार पाँच और एक बच्चो बॉक्स जो है वो बुलकुल उपर है जगा कम है तो थोड़ा सा इदर देख लीजे बच्चो फिर उसके बाद periodic table में gap होता है दस elements का बच्चो यह horizontal rows है इस तरीके से यह horizontal rows है बच्चो बच्चो horizontal rows को period कहते हैं यह पहला period है period 1 यह period 2 है यह period 3 है यह period 4 है यह period 5 है यह period 6 है और यह सबसे आखिर में period 7 है बच्चो total 7 periods होते हैं बच्चो हर period principal quantum number को represent करता है बच्चो पहले period का मत्तब है first orbit या n is equal to 1 period 1 का मत्तब है के electron की filling k shell में हो रही है और फिर l में, m में, n में, o में, p में और q में हो रही है इसी तरह बच्चो यह जो चौधा period है चौथे period के बाद 10 elements का gap होता है periodic table में यह मैं छोटा सा बना रहा हूं क्योंकि मेरे पाद vote का में मुझे आगे भी groups बनाने न उसके बाद यह total यहां तक 10 column है 10 columns हैं यहां पर और अब बागी groups में आपको लाल रंग से बनाके दिखाओंगा उसके बाद 5事情 में में कहा को,क्र noodles को toा looking झा जा यहां झा यहां जा उसके पाद यहां Zoom और यहां पर बच्चों एक element है, उपर, बुलकुर इस तरह जैसे यहां पर एक element है, लेकिन यह element साथ नहीं है, उपर है थोड़ा सा, गैप दे के बनाएंगे हैं, अब अच्छों मैं इसको आपको समझाने जा रहा हूं, बहुत तबर जो मुझे चाहिए, बच्चों जो पहला element है, उसका atomic number 1 है, वो hydrogen है, hydrogen 1, बच्चों hydrogen की electronic configuration है 1s1, दूसरा element है, उसका नाम है helium, और इसकी electronic configuration है 1s2, तो बच्चों पहले period में दो elements हैं, और दोनों की electronic configuration 1s में हैं, जब 1s खतम होगा तो 2s शुरू होगा, तो बच्चों अगला element जो है, उसकी electronic configuration है 2s1, फिर जनाम 2s2, फिर उसके बाद 2s2 फिल हो गया, तो 2s2 के बाद 2p1 फिल होगा, तो 2p1, 2p2, 2p3, एक-एक electron हम डालते चले जाएंगे, यहां जब के सबसे आखिर में पहुचेंगे, तो पी orbital मुकमल दोर पर भर जाएगा, इस तरह बच्चों तमाम elements हैं, उनको आप गवर से देखिएगा, एक group में, यह group कहलाता है बच्चों वर्टिकल गॉलम, एक group में तमाम elements की electronic configuration वैलन शेल में सेम हैं, चेक की जिए अब, सब की सेम है, सिर्फ क्या चीज़ चेंज हो रही है, principle point of number की value चेंज हो रही है, इन elements को मैं place कर रहा हूँ, लीथियम, सोडियम, उटाशियम, रुबीदियम, सीजियम, और फ्रेंशियम, यह group 1A कहलाता है बच्चों, group 1A, बच्चों अपने पास note कीजिए, बच्चों, group 1A का valence shell S में है, और उसमें एक electron है, लेकिन तमाम elements में principle point of number की value chain है, जिसको हम N से जाहिर करेंगे, तो group 1A के तमाम elements की valence shell EC बनेगी N S1, इस EC को कहते हैं बच्चों, general valence shell EC, इसका मत्तब है group 1 में जितने elements हैं, उन सब के पास एक valence selek down है, इसी तरह group 2 की EC क्या बनेगी, N S2, यह अलग से अपने पास note करें, मेरे पास जगह नहीं है, इसलिए आपको मैं बता रहा हूँ, यह note करें, group 2 की N S2, अब group 2 में जो elements है, वो में place कर रहा हूँ, आपके लिए, berylium, magnesium, calcium, stoncium, varium और radium, फिर अब मैं आ रहा हूँ, इन groups की तरफ, प्यारे बचों, इस group में आप देखिए, कि total valence selek down 2 और 1 तीन है, तो group बनेगा 3A, इस तरह यह बनेगा 4A, 5A, 6A, 7A, और यह group बचों बनेगा सबसे आखिर में 8A, और अब मैं इन elements को यहाँ पर थोड़ी देर में place करूँगा, पहले मैं आपको, group third day के अगले element की valence selek इसी बताता हूँ, check कीजिए, 3S2, 3P1, 4S2, 4P1, 5S2, 5P1, 6S2, 6P1, बैरे बच्चों, यह वाला element अभी दर्याफ नहीं हुआ है, आपकी बुक के मताबिक, लेकिन हमारे मताबिक दर्याफ दो चुका है, 7S2, 7P1, इस तरह बच्चों, इन सब की EC आप लिखेंगे, तो सिर्फ N की value चेंज हो जाएगी, EC वो ही रहेगी, 2S2, 2P1, S2P1, इसी तरह यहाँ पर, S2P2, यहाँ पर, अगले group में S2P3, तो बच्चों, इस EC को जर्वल अंदाज में लिखेंगे, N, S2, N, P1, N, S2, N, P1, यह नोट करें, यह group 3-A की है, N, S2, N, P1, इस की क्या होगी group की? गुरुप 4 की क्या होगी? बताओ, गुरुप 4 की बताईए भाई, गुरुप 4 की इतहाद, गुरुप 4, जी, गुरुप 4 की क्या होगी? गुरुप 5 की क्या होगी? न, S2, N, P3, गुरुप 6 की क्या होगी? न, S2, N, P4, गुरुप 7 की क्या होगी? न, S2, N, P5, गुरुप 6 की क्या होगी? PNS2, NPS6, it is very very important now. मैं लेक्षर यहां रोगूँगा. प्यारे बच्छों, ये ऐलिमेंट्स जो आखरी गुरूप में हैं, इनके नाम खुस्ची दोर पर आपको याद करने हैं. हिलियम, नियोन, आरगॉन, क्रेप्टॉन, जीनोन, रेड़ॉन, ये अभी डिस्कावर नहीं हुआ बयारे बच्छों, ये वाले डिस्कावर नहीं हुए हैं आपकी बुक के मताबिक. ये नोबिल गैसिस कहलाती हैं बच्छों, ये आखरी गुरूप में जो एलिमेंट्स हैं. बच्छों, इनका वैले शेल मुकमल तोर पर फिल हुआ हुआ है. यानि इनका कम्पलीटली फिल्ड वैले शेल है. बच्छों, कम्पलीटली फिल्ड वैले शेल स्टेबल होता है. बच्चों, जितने भी एटम है, किसी का भी वैलन शेल मुकमल नहीं है, सिवाए नोबिल गैसिस के. तो बच्चों, हर एटम ये चाहता है, कि अपने वैलन शेल में आठ एलेक्टॉन अचीव कर ले. इस मकसद के लिए, वो एटम या तो एलेक्टॉन लूज करता है, या गेन करता है, या शेयर करता है. And this is the basis of chemical bonding. So बच्चों, दुनिया में हर एटम ये चाहता है, कि अपने वैलन शेल में आठ एलेक्टॉन मुकमल कर ले. बच्चों, अगर किसी एटम के वैलन शेल में आठ एलेक्टॉन हो जाएं, तो उसका ओक्टेट मुकमल हो जाता है. This is called, ओक्टेट रूल. ये तहा नाइट्रोजन भी सब, हर एटम ये चाहता है. ये बच्चों मैंने आपके लिए पूरा प्रियोडिक टेबल बना दिया है, इसको अब आप मुकमल करें, अगर ये मुकमल नहीं है तो, जल्दी जल्दी से इसको मुकमल कर लें. अपे अलिमेंट्स दालना हूं, बरोन, कारबन, नाइट्रोजन, औक्सीजन, फ्लोरीन, अल्मुनियम, सिलिकॉन, फोस्फोरॉस, सल्फर, किलोरीन, गेलियम, जर्मेनियम, आर्सेनिक, सिलीनियम, ब्रोमीन, इंडियम, तिन, एंटिमोनी, चिलूरियम, आयोडीन, थेलियम, लेड, बिसमत, पोलोनियम, और लास्ट वनियम, यह पूरा पिरियोडिक टेबल आपके सामने है, सिर्फ हमने शुबीच में जो लाल रंग के गुरुप से वो नहीं दिखाए है, इनको बी गुरुप कहते हैं, यह इन्शालला आपको आज के लेक्चर के बाद में आपको फियोडिक टेबल भेजूंगा, जिसमें सारे गुरुप से होंगे, अब जरा सा आप यह नोट करें कि यह शुरू के जो दो गुरुप से हैं, इनको कहते हैं S ब्लॉक. शुरू के जो दो ब्लॉक से, शुरू के जो दो गुरुप से हैं, उनको कहते हैं S ब्लॉक. और ये आखरी के जो 6 ब्लॉक्स हैं इनको कहते हैं P ब्लॉक और बच्चों ये जो लाल रंग से छोड़ दिये गए हैं इनको कहते हैं D ब्लॉक अब जरा गोर से देखिए कह दर यारे बच्चों इस जगह पर और इस जगह पर गैप है छटे पीरियट में और सात्वे पीरियट में गैप है और बच्चों फिर यहां पर 14 चौदा एलिमेंट्स की दो सीरीज हैं जो पिरियोडिक टेबल की बॉटम में हैं चौदा एलिमेंट्स यह हैं इन एलिमेंट्स को गहते हैं एफ वलॉग तो बच्चों अब मुझे सिर्फ आपसे दो बाते करनी हैं और मेरा लेक्च्चर आज का मुकमल हो जाएगा प्यारे बच्चों मैंने आपसे वादा किया था प्रियोडिक टेबल बढाने का मैंने अपना वादा पूरा कर दिया हैं बावजूद इसके के दूर दूर तक आपके किसी भी बुग में यह कोर्स में नहीं हैं लेकिन बच्चों वादा तो वादा होता है जी ताह आप कह इन में मैटल और नॉन मैटल का भी पता दीता है येस जो घ्यार। जो गुरुब शुरु में होते ही ऐस बॉलोक में में ज्यादातर नॉनमेटल है डी ऑलोक और आय फ बोलोक में सब मैटल अगशन इम अबर अखिर टो होते हैं वो नॉन मेटल होते हैं तो बचो ऑक्सीजन, नाइड्रोजन, फिलोरीन, सिलीक, फास्फोरस, सलफर, किलोरीन, बिरोमीन, आयोडीन ये नॉन मेटल्स है पैटरन है तहाँ वो अभी बताना जरा ठीक नहीं है वो आपको पता दें कि इन्शाला सेकेंड एर के अंदर फिलहाल इस पर जोर दीजे तो कोई सवाल आपने पूछना है बचो कोई कोईशन आपने करना है कल केमिकल बांडिंग स्टार्ट होगी भाई कोई बात समझ में नहीं आ रही तो पूछ लो बेटा जल्दी से कोई डरने की जरूरत नहीं है कोई भी सवाल पूछ लो कोई देखी नहीं था तुम लोगों को यार पूछ लो शाबश जल्दी से पूछ लो पूछो पूछो पेटा जल्दी पूछो शाबश कोई बात समझ में नहीं आई तो पूछो बेटा तहां क्या बात पूछो यार नहीं मेरे घर पर नहीं जा रही शाबशasia सोपले के लिएसा की काया पूर्छो शाबश के लिए लो फूछो पर शाबशा पूछो की दाबश्छो का लो भी एक इस तरह से एक शुब्राइब कर दो लुद्ध नियुक्त फाट्मा एफ बोलॉग नीचे यह बिड़ा फ बोलॉग नीचे पिड़ा यह यह फ बोलॉग है इसमें जो पहली F-Block की सीरीज है उसको कहते है लेंथानाइट्स और जो नीचे वाली सीरीज है उसको कहते है एक्टिनाइट्स लेंथानाइट एक्टिनाइट्स लेंथानाइट इटॉमिक नंबर 57 के बाद है एक्टिनाइट इटॉमिक नंबर 89 के बाद है टोटल D बलॉक 40 है और F बलॉक 28 है येस स्टुडेंट्स आज का लेक्चर कैसा रहा कुछ समझ में आया जी स्टुडेंट्स वाट डियू से कैसा रहा आज का लेक्चर तो बच्चों इस हफते आपका टेस्ट होगा इटामिक स्टुक्चर का और ये टेस्ट जो है वो एक्स्टर टाइम में होगा मैं आपको बता दूँगा एक्स्टर टाइम क्या होगा पहले मुझे ये बताएं बच्चों कि अगर आपको हम नौ बजे के बाद टेस्ट लें तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं है नौ बजे के बाद रात नौ बजे ओके तो अपनी तयारी शुरू कर दीजे आपका टेस्ट कल या परसो होगा या जुमेरात को होगा आपको बता दिये जाएगा आपका टेस्ट होगा विद एमसी क्यूट साथ में यह मैंने आपको बता दिये मोहमद एमद पहले से तियारी कर ले आपके इमकान यह कि आपके बोर्ट के पेपर जो है वो शायद अगले मही ने स्टार्ट हो जाएए इसकी प्यारे भाई प्यारे बच्चों अपने आपको अपडेट करो जल्दी से याद कर लो सारी चीजने टाइम कम है और बच्चों आप दो बातें रह गई हैं वो मैं आपको बता रहा हूं और वो है जर्नल एलेक्टोनिक कन्फिकेशन ओफ डी बलॉक और एफ बलॉक नाओ जी अब ये इसको मैं बिटा रहा हूं क्योंकि टाइम अब खतम होने वाला है ऐसा ना हो कि मेरी लेक्चर अधूरा रह जाए देखो बटा देखो बटा डी बलॉक का वैले शेल दो और बिटल्स पर मुझतमिल होता है एन माइनस वन डी और एन एस पर एन एस में बच्चों दो एलेक्टोन्स होते हैं और डी के अंदर बच्चों वन से टैन एलेक्टोन होते हैं एन का मतलब है प्रिंसिपल क्वाइंटम नंबर इसकी वैल्यू होती है फोर फाइव सिक्स सेवन इसका मतलब है डी बलॉक जो है वो टोडल 40 हैं हमारे पास क्योंकि हर दफार डी में 10-10 एलेक्टोन आएंगे और अब बच्चों एप वलॉक की एसी देगे बच्चों एप वलॉक का जो वैलेंश हैल है वो दो और बिटल्स पर मुश्तमिल होता है एन माइनस टू एफ एन माइनस वन दी और एन एस बच्चों एस में दो एलेक्टोन होते हैं डी में जीरो से लेकर वन जीरो से लेकर वन या जीरो से लेकर टू एलेक्टोन होते हैं और F के अंदर 0 से लेकर 14 या 2 से लेकर 14 एलेक्टॉन होते हैं बहुत इंपोर्टेंट इसी है, 0 से 14, 2 तो 14, बड़े मज़े की बात है कि कोई भी ऐलिमेंट ऐसा नहीं है जिसकी एलेक्टॉनिक केन्फिकेशन F1 हो, F में एक एलेक्टॉन होता ही नहीं है किसी भी ऐलिमेंट में, F2 से स्टार्ट होता है, F2 से स्टार्ट होता है, 1 होता ही नहीं है तो यह था बचो आपके सामने दो जर्णल वेलेशेल एलेक्टॉनिक इन्फिकेशन को चीज होती है नहीं पता था ना इसे लिए मेरे बेटे जब आपने आपने नेशनल पर रिलाई किया है तो आपको धोगा नहीं रिया जाएगा नैशनल सर्फराज की तरह है तो कभी धोगा नहीं देगा अलाव भी सुझेंट आए में साहब